अब हम लोग अगला टॉपिक है बायोटिक फैक्टर, उससे डिस्कस कर लेते हैं। बायोटिक फैक्टर में वैसे तो अभी तक कोई ऐसा क्वेश्चन आया नहीं है जो डायरेक्टली कोई इम्पोर्टेंस का हो। दो क्वेश्चन ज़रूर पूछे गए हैं, एक है 2012 में और एक 2018 में, और दोनों ही क्वेश्चन एक टाइप से रिलेटेड हैं, लिंक हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं है। तो इस टॉपिक में हम लोग जो भी पढ़ने वाले हैं उसमें जो आने वाली टर्मिनोलॉजी है आपको केवल उसी पे ध्यान देना है, बकाया की चीज़ें यहाँ पर कोई सेंस अपने लिए नहीं रखती हैं। तो बायोटिक फैक्टर में जैसे कि अपने पास जो फॉरेस्ट है ग्रुप ले लेते हैं, एक छोटा सा फॉरेस्ट या ट्री का ग्रुप ले लिया, ये रहा अपने पास। अब इसमें डिस्कस क्या करेंगे कि ये जो अपना ट्री है उसे जंगल में क्या मिलने वाले हैं। एक तो मिलेंगे जंगली जानवर, वाइल्ड एनिमल्स, ये डोमेस्टिक भी हो सकते हैं। तो ये ट्री है, इनका वाइल्ड एनिमल्स के साथ क्या रिलेशन है। ट्री के दूसरी जो फॉरेस्ट कम्युनिटी है, क्योंकि वहाँ पे केवल जो पेड़ हम लोग सिलेक्ट कर रहे हैं वही तो नहीं होंगे, और भी प्लांट्स होंगे, उसी स्पीसीज के होंगे, अदर स्पीसीज होंगी, क्लिम्बर्स हैं, ऐसी बहुत सारी एक बायोटिक कम्युनिटी होगी, उसके साथ ये क्या रिलेशन में है। और थर्ड एरिया आता है ट्राइबल्स का, क्योंकि वो भी उसमें है। तो ये जो ट्री कम्युनिटी है या ट्री का अपना जो पैच है, इन ट्राइबल्स के साथ किस टाइप के रिलेशनशिप में है। तो यहाँ हम लोग एक टाइप से तीन टाइप के एरिया हैं कि फॉरेस्ट कम्युनिटी का वाइल्ड एनिमल के साथ, फॉरेस्ट कम्युनिटी का उसी की कम्युनिटी के पेड़ों के साथ, या थर्ड फॉरेस्ट कम्युनिटी का ह्यूमन बीइंग के साथ किस टाइप का रिलेशन है। और ये रिलेशन हमेशा पॉजिटिव नेगेटिव दोनों ही हो सकता है। तो सबसे पहले हम प्लांट प्लांट के बीच में देख लेते हैं कि जो अपनी एक छोटा सा जो पैच है ट्री का, उसका जो अदर फॉरेस्ट के जो स्पीसीज है उनके साथ किस टाइप का संबंध हो सकता है। अब ये जो रिलेशन है वो कैसा हो सकता है, पैरासाइटिक हो सकता है, कॉम्पिटिटिव हो सकता है, सिम्बायोटिक हो सकता है। और ये सारे रिलेशन की जो बे, बेस है वो वही है, रोटी कपड़ा मकान, लाइट वाटर मिनरल्स और स्पेस। साथ में हम लोग दो टर्म और पढ़ने वाले हैं, एक है एपीफाइट और दूसरा क्लिम्बर है। इन्हें समझेंगे जिससे आपको चीज़ें और बेहतर क्लियर हो जाए। अब सबसे पहले हम लोग पैरासाइटिक जो है रिलेशनशिप उसे समझते हैं। देखो प्लांट्स में जो पैरासाइट्स हैं उनको कैटेगराइज किया गया है और उनकी चार कैटेगरी है। मैं यहाँ पर एक पिक्चर बना के समझाने की कोशिश करता हूँ। जैसे एक है मैन प्लांट्स, ये इसका रूट सिस्टम है, ये क्राउन हो गया, इसको बोलेंगे होस्ट।
अब इस पे कोई जो दूसरा प्लांट्स है जो इसके ऊपर है और इससे रिसोर्सेज एक्सट्रैक्ट कर रहा है, पूरी लड़ाई रिसोर्सेज की है। अब ये रिसोर्सेज के ऊपर दो कंडीशन हो सकती है, या तो ये प्लांट्स इस टाइप का है जैसे कि डोडर, अमरवेल, ये येलो कलर का प्लांट है। ये ऐसी कंडीशन है जिसमें ये प्लांट्स खुद कुछ नहीं करता है, जो इसका होस्ट प्लांट्स है उसी से वाटर, उसी से मिनरल्स है, वाटर है और सीधा बना बनाया फूड ले लेगा। एक टाइप से ये वहाँ से मेन जो होस्ट प्लांट है वो खाना बनाता है, पूरी मजदूरी होस्ट प्लांट करता है और ये शाम को आके डिनर कर लेता है। तो इस टाइप के जो प्लांट्स हैं इन्हें बोला जाता है total stem parasite. Total stem का मतलब ये खुद नहीं कर रहा है, पूरा का पूरा इस प्लांट्स के स्टेम सिस्टम पे पैरासाइट है। और अगर ऐसी कंडीशन हो कि ये प्लांट्स है वो अपने होस्ट से जो ऐसी चीज़ें हैं जैसे कि वाटर है और मिनरल्स है, केवल वही ले, खाना अपना खुद का बना ले, तो ऐसे प्लांट्स की कंडीशन जो है यानी कि वो अपने मेन होस्ट पर सब पूरी तरह से डिपेंड नहीं है, तो उसे बोलते हैं पार्शियल स्टेम पैरासाइट। अब ऐसी कंडीशन टोटल और पार्शियल वाली रूट्स के साथ बनेंगी। दो कंडीशन है, एक स्टेम पे है, दूसरा रूट सिस्टम पे है। रूट में भी वही होगा, टोटल रूट पैरासाइट और पार्शियल रूट पैरासाइट। इन चारों में ही हम लोग एक एक करके कुछ एग्जाम्पल भी पढ़ेंगे। और ये जो पैरासिटिज्म है यानी कि ये दूसरे से फूड एक्सट्रैक्ट करना या रिसोर्सेज की एक टाइप से चोरी, डकैती, इस डकैती को करने के लिए आपके पास कुछ हथियार चाहिए, कुछ टूल चाहिए, और वो है हॉस्टोरिया। अब ये हॉस्टोरिया होते क्या है, ये टर्म को याद रखो कि हॉस्टोरिया ये कहाँ काम आएगा। जैसे क्वेश्चन आता है कि जो सैंडलवुड है, चंदन, वो कैसे अपने जो उसको सैंडलवुड की सर्वाइवलिटी के लिए होस्ट प्लांट्स की रिक्वायरमेंट है, कमेंट करिए। तो आपको समझना पड़ेगा कि एक होस्ट प्लांट की रिक्वायर है, क्यों? क्योंकि वो हॉस्टोरिया के थ्रू उससे फूड एक्सट्रैक्ट करता है। तो ये थोड़ा बेसिक अंडरस्टैंडिंग वहाँ होनी चाहिए जिससे आप फिगर वगैरह बना सको। अब हॉस्टोरिया है क्या? इस प्लांट का कुछ रूट सिस्टम का मॉडिफिकेशन है, यानी कि इसके पास रूट्स तो होती नहीं है, तो कुछ मॉडिफिकेशन स्ट्रक्चर्ड है, ऐसी स्ट्रक्चर है जो होस्ट प्लांट से इसे अटैच करने में हेल्प करती है, और ये अटैचमेंट धीरे धीरे करके इसके अंदर पेनिट्रेट कर जाता है और इसके टिश्यू के साथ कांटेक्ट बना लेता है। और फिर इधर से जो मिनरल्स, वाटर और फूड की जो डकैती है वो स्टार्ट हो जाती है। तो ये है टोटल स्टेम पैरासाइट। कौन है? अपना अमरवेलिया डोडर। दूसरे जो प्लांट है पार्शियल स्टेम पैरासाइट, इस कैटेगरी में आते हैं विस्कम, लोरेंथस और आर्सियोथोबियम। ये याद रह जाएं तो ठीक है, नहीं तो इनमें कम से कम विस्कम को याद रख लो। ऐसा क्यों? क्योंकि बीच में कई बार हमें एग्जाम्पल देने की ज़रूरत पड़ जाती है, तो कुछ तो आपके पास ऐसा हो कि जो स्टेम वाले रीजन में ग्रो कर रहा हो, तो वहाँ पर विस्कम या लोरेंथस में किसी को भी चिपका देते हैं अपन लोग। तो विस्कम लोरेंथस क्या है? पार्शियल स्टेम पैरासाइट। जैसे कि लोरेंथस को देख लो। अब लोरेंथस क्या है, देखो आपको ग्रीन दिख रहा है, अपने नॉर्थ इंडिया में जाइए आपको ये अक्सर जंगल में खासकर गर्मियों के टाइम पे पेड़ों के ऊपर ऐसा झुंड सा दिख जाएगा। ये लोरेंथस होता है अपने यहाँ, क्योंकि गर्मियों में बका का पेड़ तो पूरा सूख गया, लेकिन ये जो रीजन है ये उस पेड़ का नहीं है, ये दूसरा पेड़ के ऊपर एक पेड़ है। और ये क्या कर रहा है कि मैन प्लांट से हॉस्टोरिया के थ्रू पानी और मिनरल्स तो कलेक्ट कर रहा है, लेकिन फूड की इसे ज़रूरत नहीं है। यानी कि ये होस्ट प्लांट्स के जो जाइलम है उसके साथ कांटेक्ट में है, फ्लोएम से कांटेक्ट की ज़रूरत नहीं होती है। और ग्रीन है तो फूड खुद ही सिंथेसाइज कर लेता है। बस इतना याद रखो, लोरेंथस एक ऐसा एपीफाइट है, पार्शियल है। दूसरा आता है विस्कम, इसे भी उम्मीद करता हूँ कि आपने कहीं देखा हो। सेम सेम कंटेंट है, ये भी ग्रीन होता है तो आधा ही है। वैसे ही आर्सीथोबियम है, हिमालयन रीजन में आराम से मिल जाता है आर्सीथोबियम। तो ये विस्कम लोरेंथस आर्सीथोबियम क्या हो गया आपके पार्शियल स्टेम पैरासाइट। अब पकड़ेंगे हम रूट जोन को, रूट में भी वही होगा। तो यहाँ कंबाइंड इकट्ठा कर दिया है, एक तो है अपना टोटल स्टेम पैरासाइट और दूसरा ये पार्शियल स्टेम। अब आएगा अपना रूट वाले, रूट में भी वही होंगे, पार्शियल है या कंप्लीट है। पार्शियल का जो बेस्ट एग्जांपल है वो है सेंटिलम एल्बम, सैंडलवुड, चंदन। आपको यहाँ क्यों पढ़ना है इसे सही से, क्योंकि सैंडलवुड जो है वो अपने silviculture of Indian tree species उसमें जुड़ा हुआ है। मैं यहाँ एक बात और बोलना चाहता हूँ, अक्सर आप लोग कंफ्यूज हो जाते हो शब्दों को देख के। ये जो अपना सिल्वीकल्चर है ये सब्जेक्ट अलग है, सिल्वीकल्चर सिस्टम जो है ये अलग अलग सब्जेक्ट है, और silviculture of Indian tree species ये अलग सब्जेक्ट है। इन तीनों के एरिया अलग अलग हैं, लेकिन तीनों में सिल्वीकल्चर जुड़ा हुआ है तो आप लोग कंफ्यूज हो जाते हो और सबको एक साथ ले लेते हो। ये एक नहीं है, अलग अलग है। तो यहाँ पर जो silviculture of Indian tree species है उसमें सेंटिलम एल्बम दिया गया है।
और वहाँ पर ये पूछ लिया गया है। दो तीन बार तो क्वेश्चन सीधे इसके हॉस्टोरिया यानी कि इसका जो पैरासाइटिक सिस्टम है उस पर पूछा गया है। और फिर आपसे क्वेश्चन आता है कि प्लांटेशन क्यों फेल हो जाती है, तो इसमें अगर आप कहीं सैंडलवुड की प्लांटेशन कर रहे हैं तो आपको वहाँ ये पार्शियल रूट पैरासिटिज्म है, इस पर ध्यान देना होता है। और जहाँ भी आप प्लांटेशन वर्क करते हैं उस पर उसके लिए कुछ होस्ट प्लांट्स जैसे कि अरंडी है और अपने पास जो दाल होती हैं अरहर, उसका प्लांट्स यहाँ नीचे कैस्टर वगैरह, कैस्टर नहीं अरहर जो है उसको नीचे ग्रो कर दिया जाता है। यानी कि कुछ ऐसे लेग्यूमिनस प्लांट्स को नीचे ग्रो कर दिया जाएगा जिसकी रूट्स के साथ ये इनिशियल फेज में कांटेक्ट बना ले और न्यूट्रिएंट मिल जाए। तो ये पार्शियल रूट पैरासाइट है। कौन सा? सैंडलवुड। अब आपसे पूछा जा सकता है कि कंप्लीट रूट पैरासाइट, उसमें ओरोबैंकी वगैरह आता है जो अपने लिए यहाँ मतलब कि है नहीं। नेक्स्ट अपना कॉम्पिटिटिव में ऐसा कुछ ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत है नहीं। नेक्स्ट मुद्दा जो आएगा अपना वो है सिम्बायोटिक, और सिम्बायोटिक में राइजोबियम है, बैक्टीरिया है जिसका एक प्लांट का दूसरे प्लांट एक टाइप से। राइजोबियम क्या है? बैक्टीरिया। इस बैक्टीरिया का इस प्लांट्स के साथ एक रिलेशन हो गया। कैजुराइना में फ्रैंकिया बैक्टीरिया आ जाता है। माइकोराइजा को हम समझ चुके हैं, ये लोअर प्लांट कैटेगरी है और जो हायर प्लांट कैटेगरी है उसके साथ इसकी सिम्बायोटिक रिलेशन है। तो ये प्लांट प्लांट इंटरेक्शन में ज़्यादा से ज़्यादा यही टर्मिनोलॉजी की ज़रूरत पड़ती है। इसमें जो दो टर्म हैं एपीफाइट और क्लिम्बर, उन्हें और समझ लेते हैं। एपीफाइट, एपी का मतलब एबव, फाइट का मतलब प्लांट्स। वो रिलेशनशिप जिसमें कोई एक प्लांट्स है वो किसी दूसरे प्लांट्स के ऊपर ग्रो कर रहा है, ये केवल उस प्लांट्स के ऊपर है। ऊपर क्यों गया है? क्योंकि इसने इकोलॉजिकली, जैसे कि ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट वाले एरिया है जहाँ ट्री की चार पांच कैनोपी की लेयर हो जाती हैं तो नीचे जो ग्राउंड लेवल है वहाँ तक लाइट पहुँचना इम्पॉसिबल होता है लगभग। तो ये छोटे छोटे प्लांट्स हैं, इनने एक टाइप से अपने आप को अडॉप्ट कर लिया और ये फटाक से जो भी प्लांट्स की टॉप कैनोपी है वहाँ कहीं पेड़ के ऊपर उग जाएंगे। तो ये है एपीफाइट। ये अपने होस्ट प्लांट्स है, जो इनका होस्ट है उसे होस्ट बोलना सही टर्म नहीं है, जो इनको शेल्टर प्रोवाइड करवा रहा है उस प्लांट से ये केवल जुड़ते हैं, ना तो ये उससे मिनरल्स खींचते हैं, ना ही वाटर और ना ही कोई इसी टाइप का कोई फूड, यानी कि उसको किसी भी टाइप का कोई लॉस नहीं पहुंचाते हैं, ये केवल उसके ऊपर चढ़े हुए हैं। अब जैसे वेंडा है, वेंडा में दो टाइप की रूट्स होती हैं, एक है क्लिंजिंग रूट्स जो अपने मेन प्लांट से जैसे ही अटैच है उससे अटैचमेंट में हेल्प करता है। दूसरा होती है इसमें एरियल रूट्स। ये एरियल जो रूट्स हैं ये जो अपना सॉइल, ये जो एयर है उसमें लटकी रहती हैं और वहाँ से मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लेती हैं, वहाँ से मिनरल्स और मॉइस्चर की जो रिक्वायरमेंट है वो वहाँ से फीड कर लेती हैं। तो एपीफाइट में ये हो गया। एक है क्लिम्बर। जैसे एपीफाइट है इसमें इनका सॉइल से कोई कनेक्शन नहीं है, लेकिन क्लिम्बर मीन्स वो प्लांट्स जिनका पर्पज़ तो वही है कि दूसरे प्लांट्स के ऊपर चढ़ के कैनोपी पे पहुंच जाए जिससे उन्हें लाइट मिल जाए, और दोनों ही कंडीशन ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट जैसी एरिया की है। लेकिन क्लिम्बर का कॉन्सेप्ट क्या है कि ये ऐसे प्लांट्स हैं जिन जो रूट सिस्टम के थ्रू सॉइल से अटैच है और ये दूसरे पेड़ पे चढ़ जाते हैं और उसके टॉप पे पहुंच के धूप में आराम से अपना काम करते हैं। तो ये क्लिम्ब कर जाते हैं, इसलिए क्लिम्बर। जैसे ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में ये क्लिम्बर हैं वो कुछ टाइम में बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाते हैं, तो वुडी क्लिम्बर हैं, उनके लिए एक टर्म यूज़ किया जाता है लाइनाज, ये भी क्लिम्बर ही है। क्लिम्बर में दो बेस्ट एग्जाम्पल हैं, एक है बाहुनिया वैलाई और दूसरा ब्यूटिया सुपरवा। दोनों को ही आपको याद रख लेना है। ये ब्यूटिया जो सुपरवा है ये क्यों याद रखना है, क्योंकि ब्यूटिया मोनोस्पर्मा आपके सिलेबस में है ट्री स्पीसीज वाले सेक्शन में, तो वहाँ पर ये सुपरवा काम आ जाती है। दूसरा ब्यूटिया ये बाउहिनिया वहलाई जो है याद रह जाए तो ठीक है, कभी क्लिम्बर के एग्जाम्पल जो आते हैं उसमें ये काम आ जाती है, अदरवाइज याद ना रहे तो दिक्कत नहीं है, ब्यूटिया सुपरवा काम चला देगी आपका। नेक्स्ट अपना है प्लांट्स का एनिमल्स के साथ रिलेशनशिप। वही है रिलेशनशिप पॉजिटिव नेगेटिव दोनों हो सकती है। पॉजिटिव क्या रिलेशन है कि जो एनिमल है जो प्लांट्स हैं उसके सीड डिस्पर्सल में, पोलन ग्रेन के डिस्पर्सल में वहाँ पर हेल्प कर रहे हैं। नेगेटिव क्या है कि उसके जो प्लांट्स हैं सीड्स हैं उन्हें ये कंज्यूम कर जाए, या फिर जैसे पॉर्क्यूपाइन है ये क्या करेगा, सीड को डैमेज पहुंचा देगा। जो मैन प्लांट्स हैं, बहुत सारे एनिमल्स हैं, जैसे कि कोई मैन प्लांट्स का मैन स्टेम है उसकी जो बार्क है उसे बर्बाद कर देते हैं, नीचे के में बार्क को ख़त्म कर देते हैं, जिससे ये प्लांट्स की डेथ कर जाती है। अगर रिकवर नहीं हो पाई तो मोस्ट ऑफ केस में ये डाई कर जाएगा। तो इस टाइप से डीबार्किंग वगैरह जो है ये लॉस पहुंचा देती है, तो एक टाइप से निगेटिव हो गया। अब आता है तीसरा रिलेशनशिप ह्यूमन बीइंग के साथ। ह्यूमन बीइंग के साथ दोनों ही चीज़ें हैं, पॉजिटिव नेगेटिव।
नेगेटिव में थोड़ी ज़्यादा ही है, जैसे कि deforestation, illegal cutting, forest fire, grazing, lopping, forest protection पढ़ोगे तो ये सारी चीज़ें आपकी आएंगी। और पॉजिटिव में क्या है, आजकल हम लोग जैसे कोप में बैठ रहे हैं, सोच रहे हैं कि फॉरेस्ट को कैसे बचाया जाए, दुनिया भर की पॉलिसी गाइडलाइंस बना रहे हैं, कंपा प्लांटेशन कर रहे हैं, यानी कि हम लोग पॉजिटिव काम भी कर रहे हैं जंगल के लिए और निगेटिव भी कर रहे हैं। अब देख लेते हैं जो आए हुए क्वेश्चन हैं 2018 और 12 के। Explain the eco physiological factors that are more concern to silviculturist. अब यहाँ इकोलॉजिकल और फिजियोलॉजिकल दोनों ही टाइप के फैक्टर्स की बात की गई। तो ecological means climatic, ecophysical, यहाँ पर फिजिकल का मतलब होगा आपका एक टाइप से क्लाइमेटिक फैक्टर, और इकोलॉजी में क्या है वैसे कंपोनेंट आपके क्या है इको फिजिकल में, या सिंपल वे में इकोलॉजी समझ लो, तो उसमें कौन कौन से हैं आपके क्लाइमेटिक फैक्टर, एडेफिक, बायोटिक और टोपोग्राफिक। तो चारों फैक्टर आ गए। तो इको फिजिकल में आपको बेसिकली चारों फैक्टर को डिस्कस करना था। तो यहाँ बायोटिक के थोड़ा बहुत आइडिया है तो आप लिख लोगे। What are ecological aspect for selecting tree species, किसी ट्री स्पीसीज को सिलेक्ट करने के लिए उसका क्या इकोलॉजिकल एस्पेक्ट होना चाहिए, यानी कि वो इकोलॉजी में किस फूड लेवल पे है, उसकी रिक्वायरमेंट क्या है। वो पैथ-, वो प्लांट्स ऐसा भी हो सकता है जैसे सेंटेलम एल्बम, चंदन, कि वो होस्ट हो किसी प्लांट, अदर प्लांट्स की रूट्स पे, या कोई ऐसा प्लांट्स है जिसे नाइट्रोजन फिक्सेशन वगैरह की ज़रूरत है, माइक्रोराइजा के रिलेशनशिप की ज़रूरत है। तो ये चीज़ें हमें समझने की ज़रूरत है। तो वो उस रिलेटेड एरियाज है। ये अपने कुछ स्टेट बेस्ड क्वेश्चन है, आप इन्हें पढ़ लेना। ट्राई करो कि आप इन क्वेश्चन को लिखो। रीज़न ये है कि ये क्वेश्चन थोड़े सिंपल होते हैं। अगर आप एक बार सिंपल क्वेश्चन को लिखना आ गया आपको तो आप टिपिकल आराम से उन्हें कर सकते हो, लेकिन कम से कम स्टार्टिंग जो है वो थोड़ा सिंप्लीफाई हो तो लिखने की एक हैबिट में आ जाए। तो इन्हें ट्राई करिए आप लिखने की, और कोशिश करिए कि लिख के आप जो व्हाट्सअप है, टेलीग्राम है, वहाँ शेयर कर दो, तो हमारी साइड से कुछ हद तक, ज़्यादा ना सही लेकिन कुछ हद तक रिव्यू आपको ज़रूर मिल जाएगा। अब अपना अगला टॉपिक आएगा influence of forest on their environment. यानी कि अभी तक हम लोगों ने डिस्कस किया है कि जो अपने चार फैक्टर हैं, क्लाइमेटिक, एडेफिक, टोपोग्राफिक, बायोटिक, ये चारों फैक्टर अपने फॉरेस्ट को कैसे इम्पैक्ट दे रहे हैं। लेकिन जैसे जैसे धीरे धीरे करके वहाँ पर वेजिटेशन एक बार अपने आप को स्टेबलाइज कर देती है तो वो इन चारों फैक्टर्स से काउंटर कर देती है, इन चारों फैक्टर्स को उस लोकल एरिया से बदल देती है, यानी कि वो भी इन चारों फैक्टर्स पे इम्पैक्ट डालेगी। अब आखिर ऐसी क्या रीजंस हैं जिसकी वजह से जो वेजिटेशन है वो इन चारों फैक्टर्स पे भी इम्पैक्ट डाल देती है, तो उन रीजंस को समझते हैं।
फर्स्ट रीजन है कि एक बार जब वेजिटेशन किसी किसी एरिया में स्टेबलाइज हो जाती है तो इसकी जो कैनोपी है वो मल्टी लेयर बन जाती है। जैसे आप यहाँ देखोगे, एक लेयर कैनोपी की ये है, दूसरी लेयर ये है, हो सकता है तीसरी और चौथी लेयर इसके नीचे हो। इसका इम्पैक्ट क्या है? जैसे पहले क्लाइमेटिक फैक्टर्स से ऊपर से रेनफॉल हुई और सीधा का सीधा सॉइल पे सॉइल इरोजन कर दिया, ऊपर से फ्रॉस्ट पड़ रही है और फ्रॉस्ट का सीधा सीधा वेजिटेशन पे इम्पैक्ट पड़ रहा है। लेकिन अब क्योंकि तीन चार लेयर हो गई तो यहाँ पर फ्रॉस्ट होगी ही नहीं, क्योंकि जैसे रेडिएशन फ्रॉस्ट है उसके लिए रिक्वायरमेंट थी कि सॉइल है वहाँ से लॉन्ग वेव रेडिएशन इमिट होके ऊपर जाए, लेकिन अब वो नहीं जा पा रही क्योंकि यहाँ पर फॉरेस्ट ने क्या किया, लीफ लिटर प्रोड्यूस किया, उसने सरफेस को कवर कर दिया है। फिर इनकी तीन चार लेयर है कैनोपी की, तो लॉन्ग वेव रेडिएशन वहाँ से निकल निकल नहीं पा रही है। सोलर रेडिएशन भी है, वो भी मेजोरिटी में फर्स्ट और सेकंड जो कैनोपी की लेयर है वहीं तक रह सिमट के रह जाती है। रेनफॉल है, बहुत हो रही है, लेकिन कई बार ऐसी कंडीशन होती है कि रेनफॉल हो गई और पानी ऊपर का ऊपर ही गायब हो गया, जो सॉइल सरफेस है उसे मॉइस्चर मिल ही नहीं पाती है, पेड़ों ने टैप कर ली। हवा है, विंड, वो ऐसे डीप फॉरेस्ट में कभी पेनिट्रेट नहीं कर पाती है, यानी कि एक जो फॉरेस्ट है वो ऊपर मल्टी लेयर कैनोपी होने से बहुत सारे क्लाइमेटिक फैक्टर्स को इम्पैक्ट दे देती है। और वो ना केवल क्लाइमेटिक, जो सॉइल से जुड़े हुए फैक्टर्स हैं, एडेफिक फैक्टर्स, क्योंकि अब ये रूट्स जो हैं वो सॉइल को लूज कर रहे हैं, बहुत सारे ऑर्गेनिक मैटर्स हैं उन्हें रिलीज कर रहे हैं, लीफ लिटर के थ्रू नए ऑर्गेनिक मैटर वहाँ पर वापस सप्लाई हो रही है, जिससे ये सॉइल्स के जो जुड़े हुए फैक्टर्स हैं उन्हें भी एक टाइप से चेंज कर देते हैं। तो सॉइल जो फॉरेस्ट वेजिटेशन है वो यहाँ इम्पैक्ट करेगी। अपने मुद्दे डिस्कशन हो गए हैं, आप यहाँ फैक्टर देख सकते हो कि एक अनब्रोकन कैनोपी वाला इशू आएगा, दूसरा जो रिसाइकलिंग ऑफ न्यूट्रिएंट है वो इशू है अपना, और तीसरा है इंटरलॉकिंग रूट सिस्टम, जिससे ये वहाँ के इन फैक्टर्स को इम्पैक्ट करते हैं। धीरे धीरे करके क्या है कि वेजिटेशन ने इन फैक्टर्स पे इम्पैक्ट डाला, फैक्टर में कुछ बदलाव हुआ, उसका रिजल्ट वो फैक्टर्स में जो चेंजेज हुए वो चेंजेज अब वेजिटेशन पे पड़ते हैं और फिर वेजिटेशन उन फैक्टर्स पे करती है। एक टाइप से एक दूसरे की कुटान करते रहते हैं और इसका रिजल्ट होता है कि समय के साथ ग्रेजुअली इनमें वेजिटेशन कंपोजिशन का चेंज हो जाता है, जिसे बोलते हैं इकोलॉजिकल सक्सेशन। तो वो प्रोसेस यहाँ स्टार्ट हो जाती है।
अब देखेंगे कि ये जो फॉरेस्ट है उनका जो अपने फैक्टर हैं जैसे कि क्लाइमेटिक, एडाफिक, टोपोग्राफिक, बायोटिक, इन पे क्या इम्पैक्ट पड़ता है। एक एक करके इन्हीं को समझेंगे क्योंकि अपने जो क्वेश्चन है वो यहीं से आने वाले हैं। तो सबसे पहले देखेंगे कि अपने जो क्लाइमेटिक फैक्टर्स हैं उन पे क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है। अब क्लाइमेटिक फैक्टर्स में अगर हम लोग डिटेल में जाएं तो इसमें तीन चार टाइप की कैटेगरी के क्वेश्चन मिलेंगे और ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इससे अक्सर क्वेश्चन आते रहते हैं किससे, effect of forest over their environment. जैसे क्लाइमेटिक फैक्टर है, अब क्लाइमेट में कोई आपसे ये तो नहीं पूछेगा कि फॉरेस्ट का सोलर रेडिएशन पे क्या इम्पैक्ट है, रेनफॉल पे क्या इम्पैक्ट है, ऐसी चिल्लर क्वेश्चन नहीं पूछते हैं। वो आपसे कंबाइंडली पूछ लेते हैं कि फॉरेस्ट है वो उसके लोकल के क्लाइमेट पे एक मॉडरेटिंग इम्पैक्ट डालता है, एक्सप्लेन करिए, कमेंट करिए। अब क्या करो, तो ये सारी चीज़ें डिस्कस करनी होती हैं। या फिर फॉरेस्ट का रोल जो है वो environment conservation, climate change modification, carbon sequestration, term अलग अलग किए हों, ग्लोबल वार्मिंग में रोल क्या है, टर्म ऐसे वो कुछ भी पूछें लेकिन घुमा फिरा के बात वही करेंगे कि फॉरेस्ट जो है वो क्लाइमेटिक फैक्टर्स को कैसे इन्फ्लुएंस कर रही है पॉजिटिव वे में। तो हम लोग एक एक करके देखेंगे। जैसे पहला फैक्टर है अपना विंड वेलोसिटी। हवा जो है, तेज साइक्लोन है, वो फॉरेस्ट के अंदर पेनिट्रेट नहीं कर पाते हैं और फॉरेस्ट जो वेजिटेशन है वो विंड को ऊपर उठा देती है। यानी कि जो फॉरेस्ट एरिया है, अगर आप फॉरेस्ट के अंदर हैं तो आपको पता ही नहीं पड़ेगा कि यहाँ बाहर कोई साइक्लोन वगैरह आ गया। यानी कि फॉरेस्ट एरिया में जो विंड है वो अबाउट ट्वेंटी से सिक्सटी परसेंट जो विंड स्पीड है वो ख़त्म कर देती है, यानी कि इतने परसेंट विंड स्पीड रिड्यूस कर दी जाती है। एटमॉस्फेरिक ह्यूमिडिटी, फॉरेस्ट में आपने सुना होगा कि जो डीप फॉरेस्ट हैं वहाँ पर four o'clock five o'clock पर रेनफॉल हो जाती है। तो ये एटमॉस्फेरिक ह्यूमिडिटी का क्या है, ऊपर से जो रेनफॉल हुई, मेजोरिटी जो मॉइस्चर है वो पेड़ों की जो कैनोपी है वहीं फंसी रह जाती है, जिसे हम लोग बोलेंगे इंटरसेप्शन। आगे दो तीन स्लाइड बाद आगे एक टर्म आएगा इंटरसेप्शन, पिक्चर भी देखेंगे उसकी। तो ये ऊपर से जो मॉइस्चर आई उसने वहीं पे इंटरसेप्ट कर लिया और वापस वहीं से इवेपोरेट हो गया पानी, यानी कि सरफेस पे पहुंचा ही नहीं। तो इस टाइप से पानी ऊपर से नीचे आ रहा है, नीचे से वापस उड़ रहा है, तो ये वहीं पे गोल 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 पानी घूमता रहेगा। एक टाइप से ये एटमॉस्फेयर में पानी का स्टोरेज हो रहा है। तो एटमॉस्फेरिक जो ह्यूमिडिटी है वो जनरली फॉरेस्ट एरिया में पाँच से पंद्रह परसेंट ज़्यादा होती है। रीज़न कि वो ऊपर से ऊपर ही मॉइस्चर को ट्रैप कर लेते हैं और दूसरा बहुत सारी मॉइस्चर वो नीचे से एब्जॉर्ब करके ऊपर ट्रांसफ़र कर देते हैं, एवापोरेट कर देते हैं। तो वो एक टाइप से एटमॉस्फेयर में मॉइस्चर का एक बहुत बड़ा बल्क बना रहता है। एक साइड में एक पॉइंट और डिस्कस कर लेते हैं। आप लोगों ने एक इशू पढ़ा होगा कि ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज की वजह से ओशियन जो है उनका सी लेवल राइज हो रहा है। मैं यहाँ पर मुद्दा बना लेता हूँ और ये आपका ओशियन ले लेता हूँ, यानी कि ओशियन में जो वाटर है वो बढ़ रहा है। तो आखिर बढ़ कैसे रहा है ओशियन में पानी, आ कहाँ से रहा है? तो उसके तीन एरिया हैं जहाँ से पानी आता है। पहला एरिया है जिसे आप जानते हैं कि जो ग्लेशियर्स हैं वो मेल्ट हो रहे हैं और जो एक्सेस वाटर है ये ग्लेशियर वाला वो यहाँ पर जा रहा है। तो एक टाइप से वाटर सीधा सीधा ग्लेशियर का पहुँच रहा है, तो वहाँ एक्सेस हो रहा है, तो ऑब्वियसली सी लेवल का राइज होगा। ये एक एरिया हुआ। दूसरा है, आपको पता है कि वाटर जो है उसका जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा वो फैलेगा, उसका जो टोटल वॉल्यूम है वो इंक्रीज होगा क्योंकि वो एक्सपेंड होगा टेम्परेचर इंक्रीज होने के साथ। तो सेकंड है टेम्परेचर की वजह से वाटर का एक्सपेंशन। तो ग्लोबल वार्मिंग का एक सीधा सीधा इम्पैक्ट है कि यहाँ पर जो यूनिट वॉल्यूम में वाटर है, टेम्परेचर अगर दो डिग्री तीन डिग्री सेल्सियस बढ़ता है तो ये वाटर का वॉल्यूम है वो भी बढ़ेगा। तो ओशियन राइज का सेकंड जो फैक्टर है वो यहाँ एक्सपेंशन की वजह से है। तीसरा जो फैक्टर है वो है जो लैंड बेस्ड वाटर रिजर्वायर है। Land based water reservoir means जैसे कि आपके बड़े बड़े तालाब थे। जैसे एक एग्जांपल आया था अभी जब चेन्नई में फ्लड आया था तो बोला गया कि 1890 के आसपास चेन्नई वाले रीजन में लगभग 80 या 90 के आसपास बड़े बड़े पॉन्ड हुआ करते थे, जो आज सिमट के 10-12 हो रह गए हैं। यानी कि बहुत सारे ऐसे रिजर्वायर थे जहाँ लैंड पे बहुत ज़्यादा वाटर रिजर्व रहता था, वो अब ख़त्म हो रहा है। तो ये जो एक्सेस वाटर है, क्योंकि यहाँ रिजर्वायर कुछ है नहीं, तो पूरा का पूरा वाटर यहाँ जा रहा है। यानी कि आज से सौ साल पहले सॉइल वाले एरिया में बहुत सारा वाटर रिजर्व था, जिसे सीधा सीधा हम ओशियन में पहुँचा देते हैं। ग्राउंड वाटर टेबल के फॉर्म में बहुत सारा वाटर रिजर्व था, जिसे हम लोग बाहर एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं, उसे डोमेस्टिक कंजप्शन एग्रीकल्चर में यूज करते हैं। और एग्रीकल्चर में जो वाटर यूज किया जाता है वो एवेपोरेट होकर एटमॉस्फेयर में गया है, फिर वहाँ से रेनफॉल हो गई, उसके साथ आकर के रन ऑफ में ओशियन में चला गया। यानी कि हमने जो लैंड बेस्ड रिजर्वायर थे, चाहे वो सरफेस बेस्ड हों, ग्राउंड वाटर बेस्ड हों, इन इनसे वाटर को हम निकाल के भी ओशियन में पहुंचा रहे हैं। तो तीसरा रीजन अपने पास ये रहा। चौथा रीजन है एटमॉस्फेरिक बेस्ड जो रिजर्वायर थे।
अब आप बोलोगे एटमॉस्फेरिक बेस्ड रिजर्वायर कौन से होते हैं? यही मुद्दा है भाई, जिसलिए इसलिए हम लोग यहाँ बकैती काट रहे हैं। इसे आप ऐसे समझते हैं, एक यहाँ पर अपना फॉरेस्ट है, मानसून आया, बरसात हुई, यहाँ पर मानसून के टाइम पे जो रेनफॉल हुई, सपोज मैं मान लेता हूँ कि यहाँ हुई हंड्रेड लीटर की रेनफॉल। ये रेनफॉल जब फॉरेस्ट एरिया में गिरी तो फॉरेस्ट ने यहाँ से हंड्रेड लीटर में बहुत सारा वाटर, लगभग टेन परसेंट जो वाटर है वो अपने आप को गीला करने में यूज़ कर लिया। इनके प्लांट्स की पत्तियाँ हैं, मेन स्टेम है, वो गीले हो गए, मॉइस्ट हो गए। कहने का मतलब है जैसे आप बाल्टी में पानी डाल दो और वापस निकालोगे तो एक्चुअल में हाथ के चारों तरफ पानी लग गया, तो बाल्टी से कुछ ग्राम में पानी जो है वो कम हुआ होगा। तो इस टाइप से बहुत सारा पानी है, ये एड्जॉर्प्शन के थ्रू प्लांट्स की सरफेस पर रह गया। दूसरा, जो पानी यहाँ पर गिरेगा, क्योंकि ट्रीज जो है उन्होंने इस टाइप से यहाँ की सॉइल को लूज कर रखा है, यहाँ पर लीफ लिटर गिर रखा है, तो जो रन ऑफ है वो बहुत कम हो पाएगा। सौ लीटर में मुश्किल से हार्डली दस लीटर ही पानी है या ट्वेंटी लीटर मान लो जो रन ऑफ हो पाएगा। और लगभग जो अस्सी लीटर था उसमें दस परसेंट, सौ का दस परसेंट तो यानी कि दस लीटर तो यहाँ सरफेस पर रह गया। रिमेनिंग सेवेंटी लीटर जो वाटर था वो यहाँ लैंड बेस्ड रिजर्वायर में चला गया, ग्राउंड वाटर फॉर्म बनाएगा। अब ये पेड़ क्या करेंगे, जो ग्राउंड वाटर में है वो ग्राउंड वाटर के थ्रू बाद में सब सरफेस फ्लो के थ्रू वापस समुद्र में मिल सकता है, लेकिन ऐसा हो नहीं पाता है। ऐसा क्यों? जैसे ये रेनफॉल हुई, रेनफॉल का सपोज चार पाँच घंटे हुए, पेड़ क्या करेंगे, जैसी गर्मी बढ़ी पेड़ों की जो सरफेस पर पानी था वो इवेपोरेट होकर के वापस एटमॉस्फेयर में आ गया। ये जो वाटर यहाँ ग्राउंड में पहुँचा ही था, थोड़ी कोई दो मीटर, चार मीटर, दस मीटर गहराई में ये पहुँच पाया था। ट्रीज की जो रूट्स थी उन्होंने इस वाटर को फिर से कैसे के इवेपोरेशन के थ्रू फिर से एटमॉस्फेयर में पहुँचा दिया। यानी कि ये एटमॉस्फेयर में नीचे से पानी को पकड़ पकड़ के एटमॉस्फेयर में पहुँचा रहे हैं। तो ये वाटर जो था, जो ग्राउंड वाटर बन जाता और फिर ओशियन तक पहुँच जाता, वो रास्ते पे नहीं जा पा रहा, वो यहीं ट्रैप हो गया, वापस गया, फिर रेनफॉल होगी, फिर गया, फिर रेनफॉल होगी, फिर गया, फिर रेनफॉल होगी। तो ये एक बहुत बड़ा अमाउंट है जो एटमॉस्फेयर में ह्यूमिडिटी के फॉर्म में बचा रह जाता है। तो यहाँ पर एक जो एटमॉस्फेरिक रिजर्वायर है, अगर आप पेड़ों को काट दोगे तो उसका रिजल्ट क्या होगा, मेजोरिटी में जो मॉइस्चर है वो सीधा रन ऑफ के फॉर्म में यहाँ पहुँच जाएगी। तो ना तो ग्राउंड वाटर फॉर्मेशन हो पा रहा है और ना वापस इवेपोरेशन होकर के एयर में मॉइस्चर पहुँच रहा है। यानी कि एयर की जो ह्यूमिडिटी है ग्लोबल वार्मिंग के साथ साथ एयर की ह्यूमिडिटी डिक्रीज हो रही है। डिक्रीज होने के दो रीज़न है, एक तो एयर का टेम्परेचर बढ़ना तो वो ऑब्वियसली गिराएगा, दूसरा ये वेजिटेशन का कम होना भी गिराने के पीछे एक रीज़न है। तो ऐसे अपने पाँच रीज़न हो गए ग्लोबल वार्मिंग के इम्पैक्ट के। तो यहाँ एटमॉस्फेरिक ह्यूमिडिटी एक टाइप से आपका एटमॉस्फेरिक जो वाटर का रिजर्वायर है उससे आप लिंक कर सकते हो। नेक्स्ट इशू है अपना लोकल टेम्परेचर। जहाँ पे वेजिटेशन है इतनी एटमॉस्फेयर में इतनी ह्यूमिडिटी छोड़ती है कि अराउंड दो से पाँच डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर डिक्रीज हो जाता है। आप अगर कभी हिमालयन रीजन में घूमने जाओ तो आपको अगर अनुभव ना हो कि यहाँ आगे देवदार के पेड़ खड़े हैं, कोई दिक्कत नहीं, आप जैसे ही देवदार वाले रीजन के पास पहुँचोगे अचानक आपको ठंडक का आभास हो जाएगा, ठंडक की फीलिंग होने लगेगी, क्योंकि देवदार के आसपास जो रीजन है वो देवदार इतना एवेपोरेट करता है मॉइस्चर को कि अराउंड पाँच दस डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर वहाँ उसके आसपास कम ही होगा। तो आप जैसे ही देवदार के पास पहुँचोगे आपको पता भी नहीं है कि यहाँ आसपास कहीं देवदार के जंगल हैं या देवदार खड़े हैं, लेकिन टेम्परेचर ही बता देता है कि भाई आप किसी के एरिया में निकल गए। दूसरा है लोकल रेनफॉल। जब पेड़ इतना सारा अमाउंट इवापोरेशन के थ्रू, यहाँ पर जैसे पहाड़ी ले लो, ये जंगल है, इवापोरेशन के थ्रू इनने बहुत सारा अमाउंट है वो एयर में छोड़ दिया। अब ये एयर जैसी पहाड़ियों पर ऊपर चढ़ी, फिर कंडेंसेशन हो गया और इसका बेचारी का फिर से रेनफॉल हो गई। रेनफॉल होकर रन ऑफ करके यहाँ पानी फिर पहुँचा, फिर इवापोरेट हुआ, फिर पहुँचा और फिर इवापोरेट हुआ। तो लोकल में रेनफॉल हो जाती है फोर ओ क्लॉक, एक ये रीजन है। फ्रॉस्ट जंगल में पड़ती नहीं है। ग्लोबल वार्मिंग में क्या है, ग्रीन हाउस गैस इमिशन का लिंकेज है। अब जैसे एक टेबल में इसमें सब कुछ लिख रखा है, आप इसे पढ़ लेना प्रॉपर तरीके से कि फॉरेस्ट है उनका रोल इन्वायरमेंट के कंजर्वेशन में या कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन में या ग्लोबल वार्मिंग में क्या है। घुमा फिरा के चीज़ें पूछी हैं, बात वही है। नेक्स्ट रोल देखते हैं फॉरेस्ट का, सॉइल के से रिलेटेड है, एडेफिक में। सॉइल में क्या रोल प्ले करेगा, एक है soil temperature, soil structure, composition, chemical property, moisture, biological property, erosion, ये सारी चीज़ें चिल्लर चल रही हैं। एडेफिक में क्या है, सीधी सी बात है, ये पेड़ लगे हैं, इसकी जो रूट्स हैं जब वो नीचे ज़मीन में जाएँगी तो यहाँ पर बहुत सारी रॉक्स हैं, नए टाइप के मिनरल्स हैं, उन्हें रॉक्स को ब्रेक करके नए टाइप के मिनरल्स हैं उन्हें ही खींच लेगी, एब्जॉर्ब कर लेगी। जब इसका लीफ लिटर होगा, पत्तियाँ ओल्ड होके झड़ जाएँगी, ये मिनरल्स नीचे सॉइल सरफेस पे पहुँच जाएँगे। यानी कि सॉइल सरफेस को ये बहुत सारे टाइप के मिनरल्स नए वाले भी प्रोवाइड करवा देते हैं, पुराने वाले मिनरल्स एब्जॉर्ब करके यहाँ छोड़ेंगे तो सॉइल की फर्टिलिटी बढ़ जाएगी। वेजिटेशन है तो यहाँ नीचे का जो टेम्परेचर है वो बिल्कुल रेगुलेट हो जाएगा। इसकी रूट्स हैं वो सॉइल को लूज कर देती हैं तो उसकी जो स्ट्रक्चर है, कंपोजिशन है, उसे चेंज करेंगे। केमिकल प्रॉपर्टी, जैसे सॉइल का पीएच ज़्यादा है या कम है, तो जो वेजिटेशन है ये जो ऑर्गेनिक मैटर गिराता है, जो ऑर्गेनिक मैटर है वो एक टाइप से एम्फोटेरिक प्रॉपर्टी का होता है, यानी कि ना तो ज़्यादा एसिडिक ना बेसिक, और वो ट्राई करता है कि जो सॉइल है चाहे वो एसिडिक सॉइल हो या बेसिक सॉइल हो, वो एवरेज सेवन के आसपास पहुंचा है, बफर की तरह काम करता है। तो पीएच ज़्यादा हो या कम हो, अगर ज़्यादा भी है तब भी ये पीएच नॉर्मल कर देंगे पेड़, और अगर कम है तो तब भी ये नॉर्मल, उसे नॉर्मल मीन्स सेवन के आसपास ले आएंगे। सॉइल मॉइस्चर इंक्रीज हो जाएगी, बायोलॉजिकल प्रॉपर्टी वगैरह कॉमन सी चीज़ है। फूड सप्लाई बढ़ जाएगी लीफ लिटर से, तो बहुत सारे माइक्रोब्स हैं जो नीचे वो बढ़ जाएंगे। दूसरा, मॉइस्चर से या सॉइल इरोजन से कैसे समझ सकते हो, यहाँ पर वेजिटेशन है, वेजिटेशन है तो जो भी रेनफॉल हुआ ये वाटर को ट्रैप कर लेंगे, तो रन ऑफ के लिए ज़्यादा वाटर रहता नहीं है, यानी कि सॉइल इरोजन हिली रीजन में कम होगा। अगर फॉरेस्ट निकाल दोगे तो जो भी पानी बरसा पूरा का पूरा इरोड कर देगा। नेक्स्ट है फॉरेस्ट का वाटर साइकिल पे क्या इम्पैक्ट है। क्वेश्चन भी आए हैं IFS में अपने में। सिंपल वे में समझें कि ये लोकल की हाइड्रोलॉजी को कैसे इम्पैक्ट करेंगे। हम थोड़ा पहले समझ लेते हैं जो हाइड्रोलॉजिकल साइकिल है उसको। जैसे ऊपर से क्लाउड है, उन्होंने रेनफॉल कर दी, ये जो रेन वाटर है या तो सीधे सरफेस पे आ गया या फिर किसी वेजिटेशन के ऊपर गिर गया। अब ये वेजिटेशन है, जैसे आपने बाल्टी में हाथ डाला और आपने बाल्टी से हाथ निकाल लिया तो आपका हाथ है, अगर बाल्टी में पानी है तो आपका हाथ गीला हो जाएगा। वैसे ही है जो पेड़ है, जो ऊपर रेनफॉल का पानी गिरा उससे वो गीले हो जाते हैं, मॉइस्ट हो जाते हैं और बहुत सारा पानी वो मॉइस्चर के फॉर्म में वहीं पे बचा रह जाता है। इसे बोला जाता है इंटरसेप्शन, इंटरसेप्ट कर लिया। लेकिन जब मॉइस्चर कंटिन्यू गिरती जा रही गिरती जा रही तो आप देखोगे कि पेड़ों की जो है, जैसे यहाँ पर पानी गिरा तो पत्तियों के थ्रू उनकी main branch, main branch means side branch या थर्ड लेवल की ब्रांच है, उसके थ्रू सेकेंडरी ब्रांच और उसके थ्रू मेन ब्रांच, पानी धीरे धीरे करके मेन स्टेम के थ्रू उतरने लगता है। इसे बोलते हैं स्टेम फ्लो। अक्सर अगर आप बरसात के टाइम पे किसी पेड़ के नीचे खड़े हैं, वैसे होना नहीं चाहिए, लेकिन अगर आप खड़े हैं तो आप देखोगे कि मेन स्टेम के साथ पानी उतरने लगता है। इसे क्या बोलते हैं, स्टेम फ्लो। अब वाटर के साथ स्टेम फ्लो के बाद क्या होगा, या तो वाटर इस रूट से जंगल में आ रहा है या डायरेक्ट सीधा सरफेस पर पहुंच रहा है। अब इसके साथ पानी की दो कंडीशन है। स्टार्टिंग में तो पानी जो है ज़मीन में ड्राई है तो कुछ लेवल तक एब्जॉर्ब करेगी, इसके बाद धीरे धीरे पानी जो है वो फ्लो होने लगेगा। अब यहाँ दो कंडीशन है, एक तो पानी अगर सरफेस पर बहने लगा, इसे बोलते हैं रन ऑफ, और कुछ लेवल तक पानी जो है वो सरफेस सॉइल के अंदर इंटर कर रहा होता है। अब यहाँ वाटर की एंट्री से रिलेटेड दो टर्म है।
एक टर्म है, जैसे ये सरफेस है, ये वाटर का मॉलिक्यूल्स हैं, ये वाटर के मॉलिक्यूल्स सॉइल सरफेस में इंटर किए। इस इंटर करने की जो प्रोसेस है इसको इन कर, इन हो गया ना, इसलिए इसे बोलते हैं इनफिल्ट्रेशन। ये इन करने की प्रोसेस है, इसे बोला जाता है इनफिल्ट्रेशन। अब एक बार ये मॉलिक्यूल सॉइल के अंदर आ गए, फिर बाद में ग्रेविटी के फ्लो में ये धीरे-धीरे नीचे की तरफ मूव करते रहते हैं। इस प्रोसेस को बोलते हैं परकोलेशन, यानी कि downward movement of water molecules within the soil surface या within the soil, sorry within the soil. तो इनफिल्ट्रेशन मतलब वाटर मॉलिक्यूल की एंट्री, ये यहाँ पर ही इनफिल्ट्रेशन लिखा हुआ है, और परकोलेशन मतलब वाटर मॉलिक्यूल की downward movement inside the soil. ये दो टर्म हो गए। बाहर है वो रन ऑफ है, इसे बोल सकते हैं हम लोग सरफेस रन ऑफ। ये जब वाटर परकुलेट होगा ये बाद में फिर ग्राउंड वाटर का बन के समुद्र की तरफ मूव करेगा, इसे बोल सकते हैं हम लोग ग्राउंड वाटर रन ऑफ या बेस फ्लो। ये अपनी रिवर है, पॉन्ड है, समुद्र है, ओशियन है, उसमें मिलेंगे, वहाँ से फिर इवापोरेट होगा, यहाँ से भी ट्रांसपिरेशन होगा, यहाँ से भी इवापोरेशन होगा, और ये बाद में फिर क्लाउड फॉर्म करेंगे और वापस रेनफॉल। तो ये आपने एक टाइप से लोकल जो हाइड्रोलॉजी है उसे समझ लिया। अब फॉरेस्ट का हाइड्रोलॉजी पे क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, तो सीधी सी बात है, कुछ चीज़ें जैसे लोकल में इवापोरेशन ये बढ़ा देंगे। अब अगर वेजिटेशन है तो वहाँ पर अल्बिडो भी कम होगा, रेनफॉल बढ़ जाएगी लोकल में, हाइड्रोलॉजी में बहुत सारा वाटर वहीं पर लोकल एरिया में ट्रैप बना रहेगा। इसे और चीज़ें डिस्कस कर लेना, बेसिक चीज़ें यही हैं। अब देख लेते हैं इसके क्वेश्चन, जैसे कि do forest influence the rainfall, if so how, कि फॉरेस्ट भाई रेनफॉल को कैसे इन्फ्लुएंस करते हैं। तो आप थोड़ा बहुत ऐसे लिख सकते हो कि हाई इवेपोरेशन मीन्स ये पॉइंट लिख रखे हैं, आप इनको थोड़ा बहुत यूज करके इस क्वेश्चन को मॉडल आंसर लिखने की ट्राई करिए। नीचे क्वेश्चन है justify the statement forest substantially check soil erosion and control run off. नीचे role of forest in interception, sub surface run off, infiltration, ये यहाँ पर टर्मिनोलॉजी है, interception, sub surface run off, infiltration of rainfall, तो टर्मिनोलॉजी है, ये स्टेम फ्लो है, तो ये आपको हेल्प कर देगी कि ये चीज़ें हैं क्या। अगर आपने स्टेम फ्लो पढ़ाई नहीं है तो आप एक्सप्लेन क्या करोगे। नेक्स्ट अपना जो टॉपिक है ट्री, जो ट्रीज की ग्रोथ है, ग्रोथ फॉर्म है और उसकी जो स्ट्रक्चर है उसे स्टडी करना। मैं पहले ही बता दूं ये चैप्टर ऐसा है जिसमें आपके इम्पोर्टेंट कोई एरिया नहीं है, लेकिन इसमें आई हुई टर्मिनोलॉजी है जो अदर क्वेश्चन में काम आएगी, इस टाइप का ये है।
डायरेक्ट कोई क्वेश्चन नहीं आया अभी तक। जैसे इसमें होता है कि अपने हर्ब क्या है, ट्री क्या है, श्रब क्या है, ये इंटरव्यू टाइप की क्वेश्चन है। आपसे पूछ लिए कि हर्ब क्या है। हर्ब का मतलब होता है ऐसी वेजिटेशन, ऐसे प्लांट्स, प्लांट्स तो सभी होते हैं, ऐसे प्लांट्स जिनमें कोई भी किसी भी टाइप की वुड स्ट्रक्चर या वुड का फॉर्मेशन नहीं होता है। वुड फॉर्मेशन का मतलब है कि अगर आपने यहाँ से जैसे पुदीना मिंट ले लीजिए, अगर आपने उसे धूप में रख दिया, दो दिन धूप में सूखेगा, वो बिल्कुल ख़त्म सा हो जाएगा, पेपर जैसा बचेगा। उसमें किसी भी टाइप की वुडी स्ट्रक्चर जैसी कुछ चीज़ होती नहीं है। सेकंड थिंग, इसकी जो हाइट है वो यूजुअली ज़रूरी नहीं है, बट यूजुअली वो वन मीटर से नीचे होगी, एक मीटर से ऊपर नहीं होती है। उन्हें बोला जाता है हर्ब। ग्रासेस वगैरह है वो इसी में आती है। ऐसा हो सकता है कि हर्ब एनुअल या पेरिनियल हो। एनुअल का मतलब जो एक साल की हो, पेरिनियल मतलब एक साल से ज़्यादा की हो, सीजनल मतलब एक पर्टिकुलर सीजन यानी कि फोर फाइव मंथ की हो। दूसरे होते हैं श्रब्स। श्रब्स और ट्री जो है ये दोनों ही वुडी हैं, लेकिन ट्री के कैरेक्टर समझ लो तो आप श्रब समझ लोगे। ट्री में क्या होगा, यह वुडी है लेकिन इसका जो मेन स्टेम है वो क्लियरली डिस्टिंक्ट होता है, आप उसे क्लियरली देख सकते हो कि हाँ ये इसका मेन स्टेम है। मेन स्टेम से कुछ ब्रांचेज निकलेंगी, उसका एक प्रॉपर क्लियर क्राउन होता है, आप उसके क्राउन को समझ सकते हो कि कहाँ से शुरू हो रहा है और किस टाइप का इसका शेप स्ट्रक्चर है। जबकि जो श्रब्स हैं इनके साथ दिक्कत क्या है कि ये जो ब्रांचिंग हैबिट है ये बिल्कुल ग्राउंड से ही हो जाती है, इस वजह से इसमें कौन सा मेन स्टेम है ये समझ में नहीं आता है। इसमें लीफ या जो पत्तियां हैं वो कहीं से भी निकल आती हैं, कुछ पत्तियां यहाँ से निकली होंगी, कुछ यहाँ से निकली होंगी, कुछ यहाँ से निकली, तो इसका जो प्रॉपर क्राउन है उसे बोलना पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो हैं तो दोनों वुडी। अब यहाँ इस डेफिनेशन पढ़ो, अब वुडी पेरिनियल, पेरिनियल क्योंकि ऑब्वियसली ये वुड फॉर्मेशन हो रहा है यानी कि पेरिनियल होंगे। अब woody perennial different from a perennial herb in its persistence and woody stem, its habit of branching from the base. ये भी वुडी पेरिनियल है ट्री, लेकिन इसमें एक वेल डिफाइंड स्टेम होगा, एक सिंगल स्टेम होगा जो कि प्रॉपर दिख रहा होगा, इसमें ऐसा कोई दिखता नहीं है। और मोर या लेस डिफाइंड क्राउन। तो हर्ब श्रब और ट्री जो है इनकी डेफिनेशन पढ़ लो, इंटरव्यू में काम किया, अक्सर यहाँ से चीज़ें अपनी इंटरव्यू के मतलब की निकल आती है। चार पांच टर्म और हैं जिन्हें हम लोग बार बार यूज करेंगे। कभी मैं बोलूँगा ट्री का स्टेम, जो ट्री का मेन एरिया है, ये ट्री है तो ये पेड़ का क्राउन हो गया, ये रूट है, तो ये है, इसे मैं कई बार बोलूँगा स्टेम, कई बार इसे बोलूँगा बोल या ट्रंक। हम लोग Forestry में मेनली इसे बोल या ट्रंक जो है शब्द यूज करते हैं, क्योंकि Forestry में हम लोग मेनली पढ़ते हैं पेड़ों को। अब प्लांट अगर बोल दिया आपने तो प्लांट का मतलब तो सभी आ जाते हैं उसमें, चाहे हर्ब हो, श्रब हो, ट्री हो, ग्रासेस हैं वो भी प्लांट्स हैं। तो इस चक्कर में ग्रासेस के जो प्लांट्स हैं उनमें भी स्टेम होता है, तो हम पेड़ों के स्टेम को इनसे कैसे सेग्रीगेट कर पाएँ, इसलिए हम Forestry में ये छोटी-छोटी चिल्लर सी टर्मिनोलॉजी नहीं पढ़ते हैं। हम लोग वहाँ पर जब भी बोलेंगे बोल बोलेंगे या ट्रंक बोलेंगे, ट्री ट्रंक। तो आप समझ लेना कि हम ट्री का जो स्टेम है उसी की बात कर रहे हैं, स्टेम इसी की बात कर रहे हैं, इसी को हम लोग बोलेंगे बोल या ट्रंक। फॉर्किंग, फॉर्किंग का मतलब है मेन स्टेम से कुछ ब्रांचेज निकल रही हैं। ट्री जो है नीचे से ज़मीन से कुछ हाइट तक गया, इसके बाद वो फॉर्क हो गया, ये फिर आगे फॉर्क हो गया, या फिर ट्री जो है यहाँ पर फॉर्क होके ब्रांच निकल गई, आगे जाके फिर फॉर्किंग हुई, तो फॉर्किंग मतलब ब्रांचिंग। लिग्नोट्यूबर एक शब्द है, लिग्नोट्यूबर, ये कुछ स्पीसीज की सर्वाइवेबिलिटी में हेल्प करता है। लिग्नोट्यूबर है क्या? एक टाइप का प्लांट्स का अडेप्टेशन है। ऐसे खासकर कोल्ड एरिया या ऐसी एरिया गर्म वाले जहाँ पर अक्सर फायर वगैरह लग जाती है, तो प्लांट्स अपनी अपने आप को कैसे बचाएँ, तो ये क्या करते हैं, एक टाइप से इनने फिक्स डिपॉजिट कर रखा है। इनने अपना पूरा जो भी रिजर्वायर है फूड का उसे ज़मीन के पास सब सरफेस में है, ज़मीन की सरफेस के जस्ट बिलो, वहाँ पर इन्होंने फूड का स्टार्च का स्टोरेज कर रखा है कि अगर कभी जंगल में आग लग जाए या कोई एडवर्स कंडीशन, एडवर्स फ्रॉस्ट है, पाला है, कुछ भी पड़ जाए और पूरा प्लांट बर्बाद हो जाए, तो ये जो लिग्नोट्यूबर है यहाँ से एक नया प्लांट निकल आता है। तो लिग्नोट्यूबर मतलब एक स्टार्ची स्वेलिंग है। प्लांट का जो मेन स्टेम होता है वो अपने रूट सूट जोन पे है, जहाँ वो जड़ों से जुड़ रहा होता है वहाँ पर स्वेल कर जाता है, वो है लिग्नोट्यूबर। अक्सर ये यूकेलिप्टस में देखा जाता है। ये है, इसे बोला जाता है बट्रेसिंग। बट्रेसिंग जो कैरेक्टर है ये है ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट वाले एरिया का। थोड़ा समझते हैं जिससे चीज़ें और बेहतर क्लियर हों और आगे हमें अपन को डिस्कस करने में समस्याएँ ना आएँ। आप देखो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट वाला जो एरिया है <clears throat> वहाँ की पहली कंडीशन क्या है, डेली बहुत ह्यूज अमाउंट में रेनफॉल हो रही है, तो जो सॉइल है, सॉइल में मॉइस्चर जो है वो बहुत ज़्यादा है। इसका मतलब है सॉइल कैसी है यहाँ की, लूज है, बहुत हार्ड नहीं है। दूसरा आप देखोगे कि ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट वाले एरिया में जो ट्री हैं उनकी हाइट कितनी होती है, 20 से 22 मीटर तक, ये एवरेज स्टैंडर्ड हाइट है।
ये पेड़ खड़ा है 20 से 22 मीटर हाइट का। अब आप सोचो कि यहाँ सॉइल जो है वो है लूज। लूज सॉइल होने का मतलब है, क्यों लूज है? क्योंकि यहाँ मॉइस्चर बहुत ज़्यादा है। अब आपको मैं वाटर लॉगिंग वाले केस में बता चुका था कि अगर लूज यहाँ पर मॉइस्चर ज़्यादा है तो इसकी जो रूट्स हैं वो बहुत ज़्यादा डीप नहीं जा सकती हैं, और प्लांट्स की हाइट जब 20 से 22 मीटर है तो इसे तो बहुत ज़्यादा डीप रूट सिस्टम चाहिए जिससे इतनी हाइट तक का प्लांट खड़ा रह सके। लेकिन यहाँ मॉइस्चर ज़्यादा होने से ये ज़्यादा डीप रूट सिस्टम यहाँ बनना संभव नहीं है, क्योंकि जो भी सॉइल में रूट जो है ज़्यादा डीप जाएंगी वो डेथ कर जाएंगी, ऑक्सीजन मिलने वाली है नहीं। तो ये क्या होगा, यहाँ पर इस प्लांट्स की जो रूट्स हैं वो अपने आप को मॉडिफाइड करेंगी और सब सरफेस में मूव करेंगी, इस टाइप से ज़्यादा होंगी, डीप कम होंगी, सब सरफेस में ज़्यादा रूट्स होंगी। ये ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि लूज सॉइल होने की वजह से, एक तो सॉइल लूज है और दूसरा वाटर टेबल ज़्यादा है। अब ऐसी कंडीशन में आप खुद सोचिए कि क्या ये प्लांट्स, ये ट्री जो है 20-22 फीट का, ये अपने आप को यहाँ लूज सॉइल में अपने आप को बचा पाएगा? क्योंकि स्ट्रेट जो है स्टेम का रूट के साथ यहाँ पर सीधा स्ट्रेट फाइबर होते हैं तो आराम से कॉम्बिनेशन बन जाता है। ये इधर झुके या इधर झुके, यहाँ से इसे आराम से सपोर्ट मिल जाता है। लेकिन अगर इसकी रूट्स ऐसी हो गई हैं तो यहाँ पर जो फाइबर हैं वो उनका जॉइंट है, तो यहाँ फाइबर लूज हो जाते हैं। फाइबर एक लिमिट से ज़्यादा लोड नहीं दे पाते हैं और अक्सर ट्रॉपिकल वाले एरिया में तो साइक्लोन भी आ रहा है और भी चीज़ें दिक्कतें हैं। तो क्या किया जाए? तो प्लांट्स के क्या होता है कि ये जॉइंट वाले रीजन पे कैम्बियम एक्टिव हो जाता है और यहाँ पर कैम्बियम की ग्रोथ से कुछ एक्स्ट्रा जो है डेवलपमेंट हो जाते हैं। एक टाइप से आप ऐसे समझ लो कि जैसे एक पाइप ये था, दूसरा पाइप ये था, अपन लोग क्या कर देते हैं यहाँ पर, जैसे अपने घर में टेबलें भी बनती है ना, तो अपन क्या करते हैं यहाँ पर एक एक्स्ट्रा पाइप जोड़ देते हैं, या आप जिस टेबल पे बैठे हो उस टेबल में भी एक एक्स्ट्रा इस टाइप का जोड़ दिया जाता है जिससे इनकी मजबूती बन जाए। तो यहाँ पर वही काम तो पेड़ कर रहे हैं। तो ये जो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट वाले पेड़ हैं, इसमें ये क्या करते हैं कि जो इनकी जो रूट से नीचे जा रही होंगी, ये प्लांट्स है, तो इनकी कैम्बियम जो एक्टिविटी है जॉइंट की, वो एक्टिव हो जाती है और वो कुछ इस टाइप की लेयर सी बना देती है, जिससे मेन स्टेम का रूट के साथ जो जॉइंट है वो बहुत स्ट्रांग हो जाए, क्योंकि सुपरफिशियल रूट्स हैं, तेज हवा में गिर सकते हैं। तो अब क्या है, ये अपने आप को बचा लेगा। तो बटरेसिंग क्या है, ये जो बट ये जो बनती हैं स्ट्रक्चर, इन्हीं को बोलते हैं बटरेसिंग। क्यों बनती है वो मैं आपको समझा चुका हूँ। एक टर्म है फिनोलॉजी, फिनोलॉजी का मतलब है कि कोई प्लांट्स हैं वो साल भर के अंदर कब फ्लावरिंग आती है, कब फ्रूटिंग आती है, कब उसमें लीफ सेडिंग होती है, कब नई पत्तियाँ गिरती हैं, ये सारी जो स्टडी है इसको हम एक सब्जेक्ट है फिनोलॉजी, डेंटोलॉजी में भी पढ़ते हैं, वहाँ पर डिस्कस करते हैं इसे कि फिनोलॉजी है क्या। इसमें तो इतना ही है। अब नेक्स्ट इसी में एक सब टॉपिक है कि जो ट्री है उसकी जो लाइफ है वो ऐसी नहीं है कि बिल्कुल एक सी चल रही हो। कोई पेड़ है आपने आज लगा दिया तो उसकी लाइफ की ग्रोथ की डिफरेंट डिफरेंट स्टेज होती है। इनिशियल फेज में वो थोड़ा कम ग्रोथ करता है जिसे लैग फेज बोला जाता है। फिर एक ऐसा पीरियड आता है जिसमें वो तेज़ी से ग्रोथ करता है जिसे बोला जाता है लॉग फेज। और एक टाइम के बाद फिर उसकी ग्रोथ फिर से रुक सी जाती है जिसे स्टेशनरी फेज बोला जाता है। इसे आप ह्यूमन बीइंग पे भी ले सकते हैं। आपकी जो हाइट है या किसी बच्चे को ले लो, उसकी हाइट है वो पहले चार पाँच साल के दौरान उतनी तेज़ी से नहीं बढ़ती है, वो नॉर्मल सा रहता है, धीरे धीरे चल रहा होता है। पाँच छः साल से लेकर के उसकी बारह तेरह या चौदह साल की एज तक उसकी हाइट तेज़ी से बढ़ती है, ये है लॉग फेज। और वो यहाँ ही अपना पंद्रह सोलह की एज का हो गया, फिर उसकी हाइट में ये जो रफ्तार है वो थम सी जाती है, लगता है आज कॉलोनी उड़ाएंगे लोग, रफ्तार है वो थम सी जाती है और फिर एक टाइम के बाद आपकी हाइट ग्रोथ है वो रुक जाती है। तो वही प्लांट्स के साथ है। तो ये ग्रोथ फेज जो है इन्हें पढ़ लेना। अब क्योंकि क्वेश्चन आते हैं कि जो प्लांट्स है उसकी जो हाइट है, हाइट ग्रोथ को डिटर्मिनेट करने वाले कौन कौन से फैक्टर हैं, या उसकी मोटाई है उसको इफेक्ट करने वाले कौन कौन से फैक्टर हैं। तो बेसिकली दोनों ही केस में तीन फैक्टर होते हैं। एक है वो प्लांट जो है उसका जेनेटिकल मेकअप कैसा है। आप देखोगे अपने में से कई इंसान ऐसे मिलेंगे जो भले ही पड़ोसी पड़ोसी हों, एक हाइट ज़्यादा पकड़ लेगा, दूसरा हाइट ठिंगना रह जाएगा, तो उनका जेनेटिक मेकअप कैसा है। दूसरा है साइट क्वालिटी। एक प्लांट जो है वो भले ही अच्छा जेनेटिक मेकअप करना हो, लेकिन अगर उसे अच्छी क्वालिटी मिलेगी, उसके लिए जो सॉइल है वो बहुत अच्छी फर्टाइल होगी, तो उस केस में उसकी हाइट ज़्यादा हो जाएगी। एक एग्जांपल मैं बता देता हूँ ह्यूमन बीइंग में। आप अक्सर देखोगे कि जो अपर मिडिल क्लास है या जो अपर क्लास है उन लोगों में हाइट अच्छी होती है क्योंकि उन्हें प्रॉपर न्यूट्रिएंट मिल जाते हैं, जबकि जो लोअर क्लास है इनको उतनी न्यूट्रिएंट नहीं मिल पाते हैं। अक्सर जैसे इनिशियल फेज में कई बार इनकी शादी हो जाती है। अब वहाँ पर क्या है कि जो ये हाइट ग्रोथ यानी कि इनकी जो बॉडी है वो फिजियोलॉजिकल फेज में होती है डेवलपमेंट में, उस टाइम पे ये रिप्रोडक्शन फेज में एंटर कर जाते हैं, तो उसका एक सबसे जो ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ता है वो उनकी हाइट पे है। अगर आप ओल्ड एज में देख लीजिए कि जो आपकी अपने आसपास जो पुरानी एज में है, जिनकी स्टार्टिंग में जो 1960-70 के टाइम पे जब शादियाँ हो गई थी, तो जब अपने सोसाइटी में जो दादी नानी है अक्सर उनकी हाइट आपको कम मिलेगी। तो ये सिंपल सी बात है कि साइट क्वालिटी का उस पर सीधा सीधा इम्पैक्ट पड़ रहा है प्लांट पे कि कितना न्यूट्रिएंट मिल पा रहा है। तीसरा है प्लांट्स की डेंसिटी। अगर किसी एरिया में प्लांट्स बहुत ज़्यादा डेंस हैं तो ऑब्वियसली उनके आपस में बीच में कंपटीशन है, साइड में कोई एक्सपेंशन के लिए मौका मिलता नहीं है, तो सबके सब हाइट में ग्रोथ करते हैं, जिसे हम लोग लाइट कंपटीशन में देख चुके थे। वही सेम चीज़ें यहाँ डायमीटर ग्रोथ पे रहेंगी। तो तीनों factor genetic makeup, site quality और डेंसिटी, ये तीनों किसी भी प्लांट की हाइट और डायमीटर ग्रोथ दोनों पे रिस्पॉन्सिबल है। नेक्स्ट जो अपना टॉपिक है वो है प्लांट की एज से रिलेटेड, उसकी डिफरेंट जो हाइट है उसके हिसाब से हम अलग-अलग शब्द यूज करते हैं। जैसे सपोज मैं ही लेता हूँ अपने आप को, मैं स्टार्टिंग से सपोज मेरा बर्थ है 86 का, तो स्टार्टिंग के जो 4-5 साल के हैं तब मुझे कैटेगराइज किया गया होगा कि child with under one year is infant, वो नहीं बोलते हैं न्यू बॉर्न है एक कैटेगरी है, फिर इन्फेंट है, फिर अंडर फाइव एज वाली कैटेगरी है, फिर हमें अंडर फाइव के बाद जब और एज हो जाती है तो हम लोग वो जो चाइल्ड वाली है उस कैटेगरी में डाल देते हैं। फिर अपने पास एक नई कैटेगरी आती है टीन एज वाली, टीन एज कैटेगरी से निकलने के बाद फिर बोल दिया जाता है कि ये भाई अब एडल्ट हो गया है, और जहाँ साठ बासठ की एज हुई तो हम बोल देंगे ये ओल्ड एज में चला गया। और ओल्ड एज में भी एक लास्ट एज होती है, वैसी पेड़ों की स्टेजेस हैं। यहाँ पर जो टर्म है इन्हें ध्यान से समझना है, क्योंकि ये शब्द ऐसे हैं जो पूरी Forestry में आपका पीछा करेंगे और हर बार आपके दिमाग का दही करेंगे। पहला है जैसे कि हमने किसी सीड को बो दिया, ग्रो करने के लिए उगा दिया, तो वो जैसे ही उगा, सीड जर्मिनेट हुआ, जर्मिनेट होते ही हम कुछ तो शब्द बोलेंगे, कहीं जर्मिनेट होके वो निकला है बाहर ज़मीन से तो कुछ तो बोलना पड़ेगा। तो स्टार्टिंग में वो जर्मिनेट जर्मिनेट हुआ और उससे लेके उसमें वो तीन चार जो पत्तियां हैं, चार पत्तियां निकलती हैं उस तक की स्टेज को, इस टाइप का अगर आपको कहीं कोई प्लांट मिल रहा है तो हम उसे बोलते हैं कि ये रिक्रूट है। अपन बोलते हैं ना जैसे कहीं भर्ती हो रहा है, बोला रिक्रूटमेंट चल रही है, यानी कि भर्ती चल रही है, यानी कि एंट्री है। तो ये एक्चुअल में इस पूरे सिस्टम की रिक्रूटमेंट है। तो ये रिक्रूट फेज है जहाँ से इसका एडमिशन हो गया। इसे हम कोई सीडलिंग वगैरह सैपलिंग टर्म यूज़ नहीं करते, हम इसे रिक्रूट बोलते हैं। फ्यू लीव्स स्टेज से लेके ये प्लांट्स चार पत्तियाँ आई, फिर आगे जाके छः पत्ती बन गई, आठ पत्ती बन गई, तो चार पत्ती की स्टेज से जैसे ही ऊपर पहुंचा हम लोग इसे बोलने लगते हैं कि ये सीडलिंग है। और कब तक बोलते हैं? जब तक ये प्लांट एक मीटर की हाइट गेन नहीं कर लेता। अगर आप कहीं नर्सरी में जा रहे हैं तो हम बोलते हैं भैया सीडलिंग दे दो, तो वो नर्सरी में जो प्लांट है वो एक मीटर से नीचे होगा।
अगर एक मीटर से ऊपर हाइट का है तो हम उसे सीडलिंग नहीं बोलते हैं, हम उसे बोलते हैं सैपलिंग। यानी कि आप कहीं भी जा रहे हैं, अगर कोई पेड़ खड़ा मिल गया, छोटा सा पौधा है, जिसे हम हिंदी में पौध बोलते हैं, पौध, यानी कि वो सीडलिंग है। यानी कि अगर आप कहीं रोड के किनारे जा रहे थे और कोई प्लांट मिल गया जो छोटा सा है, नया नया लगा है, लेकिन वो एक मीटर से नीचे का है, कोई प्लांटेशन अभी करके गया है दस पंद्रह दिन पहले, तो हम उसे सीडलिंग बोलेंगे। और अगर आप कहीं जा रहे थे और कोई पेड़ मिल गया जो लगभग डेढ़ मीटर या दो मीटर का है, तो हम उसे सैपलिंग टर्म यूज़ करते हैं। मैं एक और बताऊं, जब हम लोग मैंग्रोव्स एंड कोल्ड डेजर्ट को डिस्कस करेंगे तो वहाँ पॉपुलर भी आएगा डिस्कशन में। वैसे सिल्वीकल्चर के बीच में भी पॉपुलर आएगा, ट्री स्पीसीज में भी पॉपुलर आएगा, पॉपुलर बहुत पीछा करेगा आपका। तो ये पॉपुलर है जो तराई रीजन में हम लोग इसकी प्लांटेशन करते हैं, एक टाइप से पेड़ों की खेतीबाड़ी करते हैं। तो यहाँ पॉपुलर जो है, ये कोल्ड एरिया के जो प्लांट्स हैं उनकी हम सैपलिंग होती है, जिसे यहाँ पर पेड़ लगा ट्रांसप्लांटेशन करते हैं। यानी कि यहाँ जो पेड़ लगाते हैं वो दो दो ढाई ढाई फीट तीन तीन मीटर के, सॉरी दो दो ढाई ढाई फीट नहीं, ढाई ढाई मीटर, दो दो मीटर और तीन तीन मीटर के डंडा होते हैं, जिन्हें यहाँ लगा के चले जाते हैं। तो इन्हें बोलते हैं सैपलिंग। यूजुअली हम सैपलिंग कब तक बोलते हैं, कोई भी प्लांट हो जो एक मीटर से बड़ा हो, लेकिन कब तक की स्टेज, जब तक उसमें नीचे के पेड़ ब्रांचेज जो है, नीचे की जो पत्तियां हैं वो गिरना शुरू ना हो जाए। जैसे किसी पेड़ में नीचे की ब्रांच गिरना शुरू हो गई, हम समझ लेते हैं कि इसकी अगली कैटेगरी शुरू हो गई। तो ये स्टेज है, इसे बोलते हैं हम लोग सैपलिंग। इस सैपलिंग के बाद, सैपलिंग जैसी नीचे की ब्रांच गिरना शुरू हो गई, हम उसे बोलते हैं कि अब ये पोल वाली कैटेगरी में आ गया। और पोल हम तब तक मानते हैं जब तक वो हाइट में ही ग्रोथ कर रहा है। जैसे ही उसने सेकेंडरी ग्रोथ यानी कि मोटाई में ग्रोथ करना शुरू कर दिया, हम बोलते हैं कि अब ये भाई अगली कैटेगरी में आ गया, जिसे बोलते हैं ट्री। यहाँ तक यही टर्मिनोलॉजी अपने काम की थी। अगला अपना चैप्टर आएगा फॉरेस्ट क्रॉप मॉर्फोलॉजी, ये अपने लिए इम्पोर्टेंट है।